नमस्कार दोस्तों, san kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं suji का रेसिपी लेकर आई हूँ। जो suji का रेसिपी है, ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और ये बहुत ही कम सामान में और कम तेल मसालों में बनकर तैयार होता है। आप इसे ज़रूर अपना घर में बनाकर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए हम चलते हैं बहुत ही टेस्टी टेस्टी रेसिपी को बनाने। रेसिपी बनाने के लिए मैं suji को ले ली हूँ। ये बारीक वाली suji है। मैं एक कटोरा suji को ले ली हूँ। आप चाहे तो suji कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं suji को ले ली हूँ और मैं चलती हूँ इसे घोल लेती हूँ। अब बड़े बर्तन को लेकर इसमें डालकर आप इसे घोल लें। मैं बड़ा बर्तन को ले ली हूँ, इसमें suji को मैं डाल देती हूँ। suji को डालकर मैं इसे धीरे धीरे पानी डालकर इसे मैं घोल लेती हूँ। आप इसे घोल लें और ज़्यादा पतला ना घोलें, हल्का ही गाढ़ा रहने दें और इसे आधा घंटा के लिए आप इसे रेस्ट पर छोड़ दें। आपकी suji जो है ये अच्छे तरीके से ये फूल कर तैयार हो जाएगी। तो आपका रेसिपी जो है ये बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार होगा। और आप इस तरह की रेसिपी बनाएंगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और चाहे तो इसे लंच में भी दे सकते हैं। इसमें मैं थोड़ा सा और पानी को डाल देती हूँ और डालकर इसे अच्छे से मैं मिला लेती हूँ। अब मैं इसे आधा घंटा के लिए इसे रेस्ट पर छोड़ देती हूँ। आधे घंटा में अच्छे से suji ये फूल गई है। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक आप अपना अनुसार कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। मैं बारीक टमाटर कटी हुई मिर्च और प्याज को डाल देती हूँ। टमाटर, प्याज, मिर्च को मैं डालकर इसे अच्छे से मैं मिला लूँगी। आप इस तरह की रेसिपी बनाएंगे तो ये बहुत ही कम मसाला और तेल में बनकर तैयार होगा और सेहत के लिए उतना ही फ़ायदेमंद है। मैं इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। आप इसमें थोड़ा सा और पानी को डाल दें। मैं थोड़ा सा पानी और डालकर इसे हल्का पतला और कर लेती हूँ। आप इसमें ज़्यादा पानी को ना डालें। ज़्यादा पानी डालने से पेस्ट हमारा गीला हो जाएगा। और मैं इसे मिलाकर थोड़ा सा और पानी को डाल देती हूँ और डालकर इसे मैं मिला लेती हूँ। मैं suji को अच्छे से मिलाकर रख ली हूँ। अब मैं चलती हूँ तवे को गर्म कर लेती हूँ। तवे को मैं गर्म कर ली हूँ। इसमें मैं सरसों का तेल डाल देती हूँ। सरसों का तेल डालने से कोई भी रेसिपी ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और आप इसे डालकर इसे धीमी आंच पर इसे अच्छे से आप पका लें। आप धीमी आंच पर पकाएंगे तो ये अच्छे से पक जाएगी। अब मैं दूसरी तरफ इसे पलटा लेती हूँ। आप चाहे तो इसे ढककर भी आप अच्छे से इसे सेक सकते हैं। ये बहुत ही इसमें तेल कम लगता है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। आप ऊपर से थोड़ा सा तेल को और डाल दें। आप इस तरह की रेसिपी बनाएंगे तो बच्चे तो बच्चे बड़े इसे मांग मांग कर खाएंगे। आप चाहे तो इसे सुबह का नाश्ता में भी बना सकते हैं और बच्चे को लंच में भी दे सकते हैं। बच्चा बहुत प्यार से खाएंगे।
कोई भी बच्चा टमाटर और प्याज नहीं खाना चाहता है तो आप इस तरह की रेसिपी बनाकर देंगे तो बच्चे बहुत ही प्यार से खाएँगे। तो इसी तरह मैं दूसरी बार भी इसे सेक लेती हूँ। मैं तवे पर तेल को डाल दी हूँ। इस पर मैं घोल को डाल देती हूँ। घोल आप डालकर इसे अच्छे से लो फ्लेम पर इसे आप पका लें। गैस को आप हाई करेंगे तो पक तो जाएगी, पर ये अंदर से पकेगी नहीं। आप इसे लो फ्लेम पर इसे अच्छे से आप इसे पका लें। और मैं दूसरी तरफ़ इसे पलटा लेती हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और ये बहुत ही एक कुरकुरा क्रिस्पी बनकर तैयार होगा और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो हमारा सारा रेसिपी बनकर तैयार है। आप इसे खाइए और इन्जॉय कीजिए। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मैं नई नई वीडियो को इंस्टाग्राम पर भी डालती हूँ, आप चाहे तो वहाँ से भी देख सकते हैं। तो हमारी ये टेस्टी टेस्टी नाश्ता कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। ये बहुत ही कुरकुरी है और क्रिस्पी है। इसे मैं तोड़कर दिखा देती हूँ, ये बहुत ही स्वादिष्ट है। तो कल मिलती हूँ इसी चैनल पर नई रेसिपी के साथ। तो तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें, हँसते रहें और मुस्कुराते रहें।